नमस्कार दोस्तों मैं महर्श मार्द आपका एम के कलौस्य में स्वाइब करता हूं दोस्तों आज healsonyं का बहुत important point जो आपका बहुत जॉद्या 건강硬ण है वह है आपका transparent क्रम परिच्छन दोस्तों इस प्रेशन वाली के अंतरगत कुछ ब्यक्ति होते हैं या अख्वा कुछ वस्तुएं हो ठीक है और जो है उनके कोई एक अस्थान निर्धारिद कर दिया है तो उनके अस्थान के तुलात्माग में किसी दूसरे व्यक्ति वस्तु का अस्थान छलिए दोस्तों बात करते हैं इस पर जैसे मालो दोस्तों है कि कोई पंग्ति हो ठीक है पंग्ति में कुछ लोग बैठे हो जैसे कि मालो यह कोई एक पंग्ति है यह एक दो तीन चार पांच छे शाथ आठ नो दस ग्यार इस पंक्ति में ग्यारा लोग बैठे हैं कितने लोग बैठे हैं ग्यारा लोग बैठे हैं तो यहां पर यह वाला जो छोर है और यह वाला जो छोर है ठीक है दो छोर होंगे ठीक है तो यह जो छोर होगा यह राइट स लेट साइड होगा ठीक है बहुत अच्छे से समझना है और दोस्तों इसको क्या कहा जा सकता है दाइओर दाइओर इसको कहेंगे हम बाइओर और दोस्तों इसको कहा जा सकता है इसको कहेंगे अंत से क्या कहेंगे अंत से इसको कहेंगे प्रारम से इसको क्या कहेंगे प्रारम से और कहीं कहीं प्रेश्णों में लिखा रहता है कि नीचे से और यहां पर लिखा जाएगा उपर से तो इस तरह से इन सब्दों को बात करते हैं हम यहां पर लेप्ट साइड से कहा जाए किसी पंक्त में राम का अस्थान आरम से बाई और से उपर से पाच्वा है ठीक है क्या क्या कह सकता है लिफ्ट साइड से कह सकता है प्रारम से कह सकता है उपर से कह सकता है यह तीनों बातें एक हैं यह तीनों बातें क्या है आपकी एक हैं राम आरम से उपर से बाई और से पाच्वा अस्थान पर इसकी बात कैसे करेंगे स्याम स्याम दाइं और से या अंत से या नीचे से छटवे अस्थान पर इस तरह से प्रेश्ण करेता है ठीक है प्रेश्ण में ये सारी बात तो अभी प्रेश्ण नहीं बता रहा हूं कि कैसे प्रेश्ण बनते हैं के बद मैं आपको ये बाते बता र और बात जो है यह एक ही एट लेट साइट से बोले बाई ओर से बोलें प्रादम से बोलें उपर से बोलें पट ऑद दोस्तों यह सारी बात हैं मैं उम्मिल करता हूँ कि आपको समाझ में आगए होगी बहुत अच्छी तरीके से अब आपको करते हैं हिनके फामॉली की बात करें गे और साथ साथ कान्सेट को सीखेंगे और के कोशचन कैसे बनते हैं कि फ़हम लोग करते हैं फीक है दिखांड 278 में ऎक लिखता हूं कर एक पंक्ति में राम आरंज से पांचमय स्थान पर एक पंक्त में राम आरंज से पांचमय स्थान पर तधा अंत से अंत से छटवे अस्थान पर है तू अंत कुल वुध्यार्थियों की संख्या गयाती ही ठी कुल वुध्यार्थियों की कुल विद्यार्थियों की संख्या या व्यक्तियों की संख्या ठीक है अब देखने यहां पे देख लिजी झिए कि एक पंक्ती में कोई पंक्ती है वहाँ पे राम जो है आरम से किसा स्थान पर है पांचवे स्थान पर राम आरम से मतलब की लेट साइड से एल से उसका मान कितना है पांचवा है राम आरम से पांचवे स्थान पर है तथा अंतिम से छटवे स्थान पर है मतलब की आर साइड से वो किसा स्थान पर है छटवे स्थान पर है तो पंक्त में कुल विद्याथियों या विद्याथियों की संख्या गयाद कीजिए तो दोस्तों देखेगा जब मुझे कुल संख्या गयाद करना हो टोटल संख्या गयाद करना हो तब हम एक ही विद्याथि की पोजिशन एक ही विद्याथि की पोजिशन दोनों तरब से दी होनी चाहिए जब तक एक ही बेक्त की पोजिशन दोनों तरब से नहीं दी जाएगी तब तक हम कुल संख्या को नहीं ग्याद कर सकते ठीक है यह आपको बात ध्यान में रहना चाहिए कि अगर मुझे कुल संख्या पता करना है कुल टोटल संख्या बताना है आपको तो किसी बिशेश बेक्ति की दोनों तरब से वैलू पता होनी चाहिए जब तक आप किसी बिशेश बेक्ति की दोनों तरब से वैलू नहीं पता होगी तब तक हम कुल संख्या को नहीं ग्याद कर सकते है और दोस्तों, कुल संख्या बरावर होता है, t बरावर होता है, t मतलब total संख्या, t बरावर yel plus r minus 1, क्यों हो जाएगा? t बरावर yel plus r minus 1, t बरावर होगा आपका, कुल संख्या, yel बरावर होगा आपका, बाई और से, या आप कह सकते हैं, आरंभ से, r का मतलब होगा, दाई और से, या आप कह सकते हैं, अंद से, और एक फार्मूले सी रहता है, वो, एक क्यों खटाया जाता है, मैं आभी आपको आगे में बता रहा हूँ, इस रसी फार्मूले बनता है, t बरावर yel plus r minus 1, तो यहाँ पर जब टोटल संख्या पता करना होगा, तो ब्यक्तिका स्थान दोनों तरफ से पता होना चाहिए, जब तक दोनों तरफ से बस्थान नहीं पता होगा, दोनों तरफ से उसकी condition, इस्थितिक प्रोजिशन नहीं पता होगी, तब तक हम कुल संख्या को ग्यात नह देखीगा कैसे करेंगे यहां पर इंगां कितना गया है 5 मिल का मांन कितना है 6 ठीक है तो यह पर चैसा मांन कितना गया है 6 गांश है 6 एक यह बरावर किसकी होगा ती के बराबर होगा ठीके यहां पर दिखो 6 5 11 माइनस एक तो कितना हो जाएगा minutes 10 कि तो 10 क्यों होगा एंसर हो जाएगा एक पंक्ति में कितने लोग है 10 लोग है ठीके इस पंक्ति में कितनी लोग यह 15 स्थान पर है और अंत से छटवे स्थान पर है इस तरह से उस पंक्त में कितने विध्यार थी या कितने बेप्पी हैं दस हैं ठीक है अगर इनको हम पंक्ति पार इस्थाफित करें एक तो आपका यह फामूले से लग गया भाई ठीक है इस तरह से और दूसरी इसकी कंडिशन कैसे बनेगी मैं उसको ब तीन चार पांच राम आरंग से किसा स्थान पर है पाचवे स्थान पर और यही बंदा यही राम उसी पंक्ति में अंतिम से छटवे स्थान पर है तो एक दो तीन चार पांच छे ठीक है यही बेटती लिए राम ही थीक है राम ही उसी पंक्ति में अंतिम से छटवे स्थान पर है एक दो तीन चार पांच छे चटवे स्थान पर है और यही राम आरण से अरणिन बाइस समझे होंगे हमारी एक कंडिशन के वन्ति घाताने की यह भी को मैं दो वार काउंन रहा हूं इच्छार और बार कमार्ए कि दो बार कहीं कि tahiag hin कि कीजिए कि पंक्त में कुल कितने स्तुडेंट रहे हैं श्रह कुल कितने स्थूडेंट वे टान्ट नौ दस दस लोग आए की नहीं ठीक है अगर हम उस तरह से जोड़ेंगे पांच धन छे बराबर हो जाएगा आपका 11 लेकिन 11 अगर आप करते हैं तो गलत हो जाएगा आपका करेक्ट एंसर कितना होगा 10 होगा 11 में हमें एक क्यों घटाएंगे क्योंकि जो राम है पच्वे स् इसर कितना होगा 10 ठीक है जिस पंक्ति में राम खड़ा है वाइं और से पाच्वे स्थान दाइं और से छट्वे स्थान पर उस पंक्ति में विद्यार्थियों या वैक्तियों की संख्या टोटल कितनी हो जाएगी 10 हो जाएगी इस तरह सभी हम कर सकते हैं और फार्मुले कि जब पंक्ति में एक ही वित्की दोनों तरफ से पोजीशन पता होगी तभी हम कुल संख्या को जयात कर सकते हैं अगर दायसे दिए गया पता होना चाहिए तो हमसे दोनों तरव से पोजिशन नहीं कर सकते हैं दिखेगा किसी पांक्ति में दोस्तों ये बार कर नहीं चल ला है इसी पंग्ति में इसी पंग्त में आर्या अब बाई और से इसी पंग्ति में आर्या बाई और से ग्रह्में अस्थान पर है पर है तथा दाई और से ताई और से तीजरी अस्थान पर है पर है तो पंग्ति में लड़कियों की संख्या जाती है दोस्कों नहीं हो कोई एक पंग्ति है लड़कियों की एक पंग्ति है किसी पंग्ति में आ रया रया लड़की का नाम है किशी किशी पंक्ति में आर्या बाइय और से गरहवे अस्थान पर है किस अस्थान पर है गरहवे अस्थान पर है ये किस अस्थान पर है दोस्तों गरहवे अस्थान पर है तथा ये बाइय और से है लेफ साइड से लेफ साइड से आर्या गरहवे अस्थान पर है तथा दाइ तो पंक्त भी लड़कियों की संख्या ग्याद कीजिए एक ही गल्स की एक ही लड़की आर्या का दोनों तरफ से अस्थान पता है तो कुल संख्या हम ग्याद कर सकते हैं अगर दोनों तरफ से अस्थान ना पता होता तब हम नहीं ग्याद कर सकते थे कब नहीं ग्याद कर सकते थे जब दोनों तरफ से अस्थान ना पता हो ठीक है जैसे कह देता कीफ मानलो कोई एक रंजना नाम की लड़की बाएं से पंद्रहमें अस्थान पर आर्या दाईं और से छटमें अस्थान पर तो कुल संख्या ग्याद कीजिए पंक्ति में तब नह करते हैं यहां पर देखेंगे इनका हैं तो सबसे पहले और उनका इसी बेस पर रखके लगाउस कि यहां पर जुमार है वो कितना दिया गया है, 11 दिया गया है, और R कमान कितना दिया गया है, 3 दिया गया है, minus 1, ये बरावर किसके हो जाएगा, ठीके, 11, 13 कितना हो जाएगा, 14, 11 और 13 कितना हो जाएगा, 14 और 14 में से 1 घटा देंगे, तो बरावर किसके हो जाएगा, ठीके, कितना हो जाएगा, 13, 13 तेरा लड़कियां बैठी हैं 13 उस पंक्ति में लड़कियां बैठी हैं तो करेक्ट एंचर कितना होगा आपका तेरा इस तरह से इंप्रेश्न को कर लेते हैं उस तरह से आपको मैं वदा देता हूं देखें अब बहुत ध्यान से एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नों दस ग्यारा बारा तेरा ठीक है आर्या आरम से वाइयोर से यह बाईयोर है यहां से स्टाट करेंगे तो यह लेफ्ट साइड है ठीक है लेफ्ट से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा, तेरा दोस्तों, ग्यारा ही करना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा ही करना है तो यहाँ पे देखो, ग्यारवे स्थान पर है ठीक है? और दाहिनी और से किसा चाहे चाहनगी ऊरश से और रहें तीसरे चाह उग्ञाँ temsystem एक दो ये तो यहां पर ग्यारह हो गया वह ग्यारहал किर आपके यहांब़ेशआये मार ये तो एक दो यह स्थान पर यह आपका ग्यारहो गया वह यहां टक 25 6.8 प्राट, नो, दस यह 11 अस्थान पर यहां पर ठीक है और हैं पर देखीगा यह इधर से आप देखेंगे दाइनी ओर से तो need two three वह तो areya three and Pur सब्सक्राइब तो यहां पर इनको दो बार काउंट कर रहे हैं अगर हम इस तरह से जोड़े बहुत कि 11 प्लस 3 बराबर कितना हो जाएगा 14 गलत हो जाएगा दोस्तों यहां पर 11 है यह 11 यह 12 यह 13 तो 13 लोग हो जाएगे पंक्ति में 13 लोग तो है तो जो हमें माइनस करते हैं यहां पर एक माइनस हम लोग इसलिए कर देते हैं क्योंकि एक ही ब्यक्ति को हम जो है दो बार काउंट कर लेते हैं तो इसलिए हम यहां पर एक माइनस कर लेते हैं और हम इस तरह से लगाएंगे इसको बार-बार आपको गिनना पड़ेगा ठीक है गलती भी हो सकती आपसे ठीक है तो आपको केवल क्या रहना है कि यह प्लस आर माइनस एक यह आप यूज करेंगी थोड़ा से ठीक है तो यहाँ पर यहाँ पर एक ही ब्यक्ति को हम जो है दो बार काउंट कर ल लेकिन भाई तो यह है यह ग्यारा बारा यह तेरा तीस तरह से कितने लोग हो जाएंगे तेरा लोग हो जाएंगे ठीक है अग्ला कोश्चन कराते हैं आपको नेक्स कोश्चन है जैसे मैं कहें दूं कि राम राम किसी पंग्ति में दाने से अठारवे अस्थान पर है अठारवे अस्थान पर है यह लिए यह लिए पंग्ति में कुल पजास व्यक्ति हों पजास व्यक्ति हों तो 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 राम का अब बाएं से इस्थान ग्याद कीजिए अठारवे अस्थान पर है दाएं ओर से किस अस्थान पर है अठारवे अस्थान पर है और पंग्ति में कुल व्यक्तियों या कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी है पचास कितने लोग है पचास लोग है पंग्ति में कितने लोग है पचास लोग है तो राम का बाएं से Ramy किस और से? 2ृ से अस्थान गयाद करना है तो दोस्तों आपको अभी वेने फाव Con impairас कि T बराबर L प्लस R मैंनस एक T बराबर कितना? L प्लस R प्लस R प्लस D ठीक हे, यह आपको पता ही है ठीक हे, तो आप क्या करोगा यहाँ पर यहां पर फार्मलक क्या होगा यहां प्लस आर कमान कितना दिया गया दोस्तों 18 माइनस एक यह बराबर किसके 50 की पुल्स रहा है ती कमान आपको दिया गया पचास यहां कमान आप इस तरह से दोस्तों हम कह सकते हैं कि राम का बाएं से कौन सा स्थान है यही आपका क्या होगा करेक्त तरертв है इस तरह से हम लोग संब करते हैं जैल कमान दिया घया कि आर कह साहरा ही ingredient यह क्कि में अर्कमान नहीं रहा है इस तिया रहा है इस तरह से जब आर कमान ना मता हो मान यह तब हम याँज सकते हैं ठीक है दोस्तों इस तरह के प्रेशन गनते हैं एक वस्चन मांग आपको और वाता हूं इसी क्या करके अंग मुझे जरूर बताये बीडियो कैसे हैं ठीक है और वीडियो को लाइक जरूर करने और वर जो नहीं समना आए मुझे कमेंड करके जरूर बताए कि कैसे हैं और जहाण समन्द में वह भी बताए आपको अगला वोस्चिन कर वाता हूं देहां से देखे वा, किसी पंक्ती में, किसी पंक्ती में, किसी पंक्ती में, किसी पंक्ती में, ए, किसी पंक्ती में, ए, बाय से, दस्वे स्थान पर है, लोसे दस्में श्थानता है और इसी पंक्ति में बाइए से दस्में श्थानता है और भी भी उसी भी उसी पंगती में दाइं और से दाइं और से छट में अस्थान पर है अधि तो बताइए तो बताइए रहें पंगती में कुल कितनी संख्या है पंगती में कुल संख्या आद कि जैं पंत्य में कुल संख्या यहाद किजिए अब दोस्तों देखेगा बही डेवो किसी पंत्य में डेह स्सक्छा पर Ubstation अउच्छा उर्णattend पर उर्ण और आप कहरें इससे किसा स्थान पर Azeroth differences एक जो जो पोजीशन है वो राइट साइट से देख रहे है न ये धाइएवर से श्杊धान पर है और योगा अपशन दोनों तरफ से position तो पता है, बाइं और से भी पता है, दाइं और से भी पता है, लेकिन दो ब्यक्तियों का पता है, विसेश एक ब्यक्ति का नहीं पता है, ठीक है, एक ही ब्यक्ति का, जैसे यहां पर मैंने बी लिखा है, यहां पर ए लिख देता, तो एक ही ब्यक्ति की दोन होना पड़ेगा ध्यान रखना पड़ेगा आपको ठीक है कि एक पंक्ति में ए जो है बाइस से दस्वेश स्थान पर है बी उसी पंक्ति में दाइं और से छटवे स्थान है तो बताइए कि पंक्ति में कुल शंख्या या तो बताइए पंक्ति में कुल शंख्या ग्याद किज तो इससे कोई मतलब ही नहीं है तो यहाँ पर क्या करोगे कुल संख्या को हम ज्याद नहीं कर सकते हैं कुल संख्या ज्याद नहीं किया जा सकता है कि यहां पर दो वेख्तियों की अलग अलग पोजिशन दी जाए तो हम कुल संख्यों को याद नहीं कर सकते हैं दोस्तों इस तरह के वह कुम्हेंद करता हूं कि आप कोश्चन कर लिए होंगे ठीक है तो यहां पर चलिए आगला हम कोश्चन कर राते हैं आपको अगला प्रेसम हैं एक कोश्चन और इसी तरह में करोड़े जाओं जिसे मैं लिख्दूं राम आरंसे किशी पंग्ति में राम आरंसे पचमे स्थान पर है राम आरंसे कि पचमे स्थान पर है तथा अध्याम सम अंत से सत्मे स्थान पर है सत्मे स्थान पर है तो पंगती में तो कुल संख्या ग्यान की लिए तो कुल संख्या ग्यान की लिए तो सोचो दोड़ा से जब एक ही बेक्ति की दोनों तरफ से पोजिशन दी जाएगी एक ही बेक्ति की दोनों तरफ से तभी हम कुल संख्या ग्याद कर सकते हैं रम आरंव सेस्थान पर स्याम अंतिंव से remains और अलग बेदिति हैं ओनकी पोजिशन आellow इलग देगा है उनकी पुर्ह इख है तो नहीं कियाओं पर delo आरंव रहे फिंग यहां स्याम कहरा सत्वे स्थान पर एक दो तीन चार पाँच छे साथ तो कोई यह जरूरी है कि यह पड़ोशी है दोनों या दोनों कहां पर बैठे हैं यह तो फिक्स तो है नहीं मारा वही हां चलो राम और स्याम को या तु प्रेश्ण में बोल देगा कि पड़ोशी हैं या इनके दोनों के बीच इतने बच्चे हैं तब तो हम कर सकते हैं यह कुछ चर्चा हैं तो इस तरह से जब पूरी बताए हैं तभ आपका इस तरह से दोस्तों हम इनके फ्रेशन को करते हैं अब इसमें बहुत सारे वोश्यन है आपके ठीक है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें सस्क्राइब जरूर कर लें ठीक है और जो भी आपको दिक्कत हो जो को समझ भी नाया हो आप मुझे कमेंट करके जरूर बता हैं आपकी कमेंट के मैं इंतिजार करता हूं ठीक है बहुत बहुत